बाड़मेर के सदर पुलिस की नाकाबंदी भागता हुआ पकड़ा गया लोकेश पुत्र लालचंद सिंधी। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं BHARAT JANGID और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब। कल मुखबिर की तरफ से सदर पुलिस को एक इतला मिली कि लोकेश नाम का एक व्यक्ति अवैध मादक पदार्थों की सप्लाई हेतु कहीं जा रहा है और उसी दरमियान किशन सिंह चारण थाना अधिकारी सदर द्वारा महाबा रोड पर नाकाबंदी करवाई गई और पुलिस को देख लोकेश जो है वो भागने लगा और उसके बाद पुलिस ने पीछा कर उसे धर दबोचा और जब उसकी तलाशी ली गई तो उसके कब्जे से करीब आठ ग्राम अवैध स्मैक भी बरामद की गई है। पुलिस उसे गिरफ्तार कर थाने ले आई और अब उससे अनुसंधान किया जा रहा है। अब उससे पूछताछ की जा रही है कि आखिर वो माल कहां से लाता है और आगे किसको सप्लाई करता है। पुलिस उस कड़ी तक भी पहुंचेगी। तो देखिए, सदर पुलिस ने एक बड़ी कार्रवाई को अंजाम देते हुए एक तस्कर को गिरफ्तार किया है जो माल सप्लाई करने, अवैध स्मैक सप्लाई करने जा रहा था और वो सदर पुलिस के हत्थे चढ़ गया, क्योंकि अवैध मादक पदार्थों की रोकथाम हेतु अभियान चलाया जा रहा है और लगातार इस प्रकार की कार्रवाई पुलिस द्वारा की जा रही है। तो यदि अवैध खेती भी की जाती है तो उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाती है और अन्य इस प्रकार के मादक पदार्थों की यदि कोई तस्करी करता है तो उसके खिलाफ भी बाड़मेर पुलिस लगातार सक्रिय नजर आ रही है। और उसी को देखते हुए कल मुखबिर की तरफ से सदर पुलिस को एक इतला मिली कि लोकेश नाम का व्यक्ति कहीं माल सप्लाई करने जा रहा है और उसी दरमियान महाबा रोड पर सदर पुलिस ने नाकाबंदी की और पुलिस को देखकर लोकेश भागने लगा। पुलिस ने पीछा कर उसे धर दबोचा और जब उसकी तलाशी ली तो उसकी जेब से करीब आठ ग्राम अवैध स्मैक बरामद हुई है। पुलिस ने लोकेश के खिलाफ एनडीपीएस एक्ट का मामला दर्ज कर जांच शुरू की है।